अस्सलाम वालेकुम, this is me Mahum Munir, हाजिर हूँ आप लोगों की खिदमत में एक और ज़बरदस्त से दिन न्यू और इन्फॉर्मेटिव से टॉपिक के साथ। आज की जो मेरी वीडियो है इसमें मैं आप लोगों के साथ जिस टॉपिक को डिस्कस करने, डिस्कस करने के लिए जा रही हूँ वो है जी फंक्शंस की। आज की जो मेरी वीडियो है इसमें हम बात करेंगे कि function keys क्या होती हैं, कैसे जो है हम इसका इस्तेमाल करते हैं और कैसे जो है हम इसका इस्तेमाल करके जो है हम अपने टाइम को जो है सेव कर सकते हैं। functional keys को जो है हम उसी तभी यूज़ कर सकते हैं जबकि हमारे पास keyboard जो है मौजूद होगा। जो function keys हैं ये f1 से लेकर जो है f12 तक होती है। इन कीज़ को जो है यूज़ करते हुए हम अपने जो डिफरेंट यानी कि काम होते हैं उनको सर अंजाम दे सकते हैं। आइए जो है अब हम इन कीज़ के अबाउट जो है वन बाय वन जो है डिटेल से जो है डिस्कस करते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपनी फर्स्ट की से जो कि है F1। F one keys. F one keys का जो इस्तेमाल है वो हम जो है किसी भी ब्राउज़र या फिर एम एस वर्ड में जो है हेल्प के लिए जो है इस्तेमाल करते हैं। सेकंड नंबर पे हमारे पास आ जाती है जी F two keys. F two keys का जो इस्तेमाल है वो हम किसी भी जब यानी कि फ़ाइल या फ़ोल्डर्स को में जो वर्क कर रहे हैं और हमने उस फाइल या फ़ोल्डर्स को जो है किसी भी नेम से सेव किया हो और अब हम उसको रीनेम करना चाहते हैं यानी कि दोबारा से कोई नेम देना चाहते हैं तो उसके लिए जो है हम एफ़ टू कीज़ का जो है इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास आ जाती है जी F three keys. F three keys का जो इस्तेमाल है वो हम सर्चिंग के लिए करते हैं, यानी कि अगर हमें किसी भी पार्टिकुलर फाइल्स को या किसी भी पार्टिकुलर जो चीज़ है उसको जो है हमें सर्च करना हो तो उसके लिए क्या है हम उसके लिए एफ़ थ्री की जो कीज़ है उसको प्रेस करते हैं। तो <clears throat> जैसे ही हम एफ़ थ्री की कीज़ को प्रेस करेंगे तो हमारे पास जो है एक सर्चिंग बार ओपन हो गया, वहाँ पे हम उस पार्टिकुलर चीज़ को क्या कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाती है जी एफ़ फोर। नॉर्मली जो एफ़ फोर कीज़ का इस्तेमाल है हम उसको जो है ऑल्ट के साथ जो है यानी कि प्रेस करके जो है इस्तेमाल करते हैं, यानी कि ऑल्ट प्लस प्लस यानी कि एफ़ फोर। जब हम ये कीज़ प्रेस करेंगे तो ये हमें टू जो वर्क है वो सर अंजाम देगी, जैसा कि क्लोज़ का काम और जो है शट डाउन का काम। यानी कि अगर हमारे पास कोई भी प्रोग्राम जो है स्क्रीन के ऊपर जो है वो ओपन है और हम उसको ऑफ करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम एफ़ फोर प्रेस करेंगे। तो और ये जो कंप्यूटर की शटिंग डाउन है उसको भी करने के लिए जो है एफ़ फोर की जो कीज़ है उसको प्रेस किया जाता है। एफ़ फाइव, एफ फाइव की जो कीज़ है ये रिफ़्रेश, रीलोड और स्लाइड शो के लिए जो है इस्तेमाल की जाती है, यानी कि विंडो की स्क्रीन को जो है रिफ़्रेश करने के लिए जो है हम एफ़ फाइव की कीज़ को जब प्रेस करेंगे तो ये हमारी जो विंडो की स्क्रीन होगी उसको क्या कर देगी, उसको रिफ़्रेश कर देगी। अगर हम किसी भी ब्राउज़र या फिर किसी भी पेज में जो है यानी कि हम कोई भी काम कर रहे हैं तो फिर उसके लिए क्या हो जाएगा, और अगर हमें वहाँ पर कोई और पेज रीलोड करना हो तो हम क्या करेंगे, एफ फाइव प्रेस करेंगे तो वो पेज भी रीलोड हो जाएगा। और अगर हम एम एस वर्ड में जो है काम कर रहे हैं और वहाँ पर जो है हम कोई स्लाइड शो करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी अगर हम एफ फाइव कीज़ को प्रेस करेंगे तो हमारी स्लाइड भी शो हो जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास है जी F six keys. F six जो कीज़ है ये हाईलाइट एड्रेस एड्रेसेस बार के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, यानी कि अगर आप किसी भी ब्राउज़र में काम कर रहे हों और आपने वहाँ पर कोई भी चीज़ जो है उसको सर्च करना हो तो हम क्या प्रेस करेंगे, हम एफ सिक्स कीज़ जो है उसको प्रेस करेंगे। हमारे पास जो है वो एक सर्चिंग बार ओपन हो जाएगी। हम वहाँ पे कोई भी जो है चीज़ को सर्च करेंगे या पार्टिकुलर चीज़ को सर्च करेंगे तो वो हमारे सामने शो ऑफ हो जाएगी। हमारे पास नेक्स्ट जो कीज़ है वो है जी F seven keys. F seven keys जो है ये स्पेलिंग चेकिंग के लिए इस्तेमाल होती है, यानी कि ग्रामर के लिए इस्तेमाल होती है। अगर आप किसी भी जो है यानी कि एम एस वर्ड में या किसी भी फाइल के अंदर आप काम करें, वहाँ पर आप अपनी कुछ यानी कि स्पेलिंग ग्रामर जो मिस्टेक है उनको ठीक करना चाहते हैं या फिर उसकी करेक्शन करेक्शन करना चाहते हैं, आप ये देखना चाहते हैं कि आपने कौन सा स्पेल जो है वो यानी कि रॉन्ग लिखा है, तो आप वहाँ पर क्या करेंगे, आप वहाँ पर एफ सेवन की जब कीज़ प्रेस करेंगे तो वहाँ पर जो आपके जितने भी जो यानी कि ग्रामर ग्रामर मिस्टेक होंगी वो तमाम जो वर्ड्स होंगे या फिर पैराग्राफ होंगे वो हाईलाइट होना स्टार्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारे पास है जी एफ एट की। एफ एट की जो है ये बूट मेन्यू के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी कि अगर आप अपने सिस्टम में बूट मेन्यू को ओपन करना चाहते हैं तो आपको जो है एफ नाइन एफ एट जो है वो प्रेस करना होगा, तो आपके पास जो बूट मेन्यू का ऑप्शन है वो आपकी कंप्यूटर के ऊपर शो हो जाएगा। F nine keys, F nine keys जो है ये हम करते हैं जी रिमूव सिलेक्टेड आइटम, यानी कि अगर आप कोई भी वो भी कोई भी सिलेक्टेड आइटम जो कि आपने सेलेक्ट की हुई है, ठीक है, उसको आप रिमूव करना चाहते हो, उसके लिए जो आप एफ नाइन जो है उसको प्रेस करेंगे तो वो तमाम सिलेक्टेड जो आइटम है वो क्या हो जाएंगी, वो रिमूव हो जाएंगी। और ऐसे जो है अगर आप किसी फाइल या फोल्डर के अंदर भी काम कर रहे हों तो वहाँ पर भी जो है आप जो एफ नाइन कीज़ है वो आपके सिलेक्टेड आइटम को रिमूव कर देगी। नेक्स्ट हमारे पास है जी F ten keys. F ten keys का जो इस्तेमाल है वो हम करते हैं नॉर्मली जो है शिफ्ट प्लस एफ टेन के साथ, ठीक है। तो ये हमारे ये जो है काम सर अंजाम देता है जी, यानी कि राइट क्लिक का। मिसाल के तौर के ऊपर अगर हमारा जो माउस है वो ख़राब हो गया है तो उस हम जो है अपने हमारा माउस ख़राब हो चुका है, अब हम keyboard से जो राइट क्लिक का काम लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो है हम प्रेस करेंगे शिफ्ट प्लस एफ टेन, तो हमारा जो keyboard होगा ना वो एज it is बिल्कुल ही माउस की तरह काम करेगा राइट क्लिक का। एफ टेन जो कीज़ है ये एम एस वर्ड में जो आपका मेन्यू बार होता है उसको भी क्या करता है, एक्टिवेटेड कर देता है। अगर आप एम एस वर्ड में जो है काम कर रहे हैं और आप उसके मेन्यू बार को एक्टिवेटेड करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, आप जो है एफ़ टेन कीज़ को जो है प्लस यानी कि प्रेस करेंगे शिफ्ट यानी कि प्लस एफ़ टेन, तो फिर क्या हो जाएगा आपका जो भी यानी कि एम एस वर्ड के अंदर मेन्यू बार है वो एक्टिवेटेड हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है जी F eleven keys. F eleven जो कीज़ है ये यानी कि अगर हम कंप्यूटर के ऊपर कोई भी चीज़ जो है देख रहे हैं, चाहे वो पिक्चर्स हैं, मूवीज़ हैं, इमेजेस कुछ भी, ठीक है, या फिर साउंड सुन रहे हैं, ठीक है, आप उसकी स्क्रीन को जो है अपने कंप्यूटर की स्क्रीन को जो है बड़ा करना चाहते हैं तो आप उसके लिए क्या प्रेस करेंगे, आप उसके लिए आप एफ़ इलेवन प्रेस करेंगे तो आपके जो स्क्रीन है वो क्या हो जाएगी, वो फुल स्क्रीन हो जाएगी। और अगर आप अपनी स्क्रीन को स्मॉल करना चाहते हैं तो तब भी जो है आप एफ़ इलेवन को जो है प्रेस करेंगे तो आपकी जो स्क्रीन होगी वो क्या हो जाएगी, वो स्मॉल हो जाएगी, यानी कि छोटी हो जाएगी। नेक्स्ट और लास्ट हमारे पास जो कीज़ है वो है जी F twelve. F twelve keys को जो है हम क्यों इस्तेमाल करते हैं, एफ़ ट्वेल्व कीज़ का जो हम इस्तेमाल है वो हम करते हैं सेव एज़ के लिए, यानी कि अगर आप कंप्यूटर के अंदर आपने यानी कि कोई भी जो है फ़ाइल को सेव किया हुआ है, अब आप उस फाइल को जो है दोबारा से उसके अंदर आपने कुछ चेंजिंग की है या फिर उसके अंदर आपने कुछ एडिशंस किए हैं, तो अब आप उसको जो है दोबारा से सेव करना चाहते हैं तो ये हमारा कंप्यूटर के अंदर जो है सेव एज़ का काम करता है एफ़ ट्वेल्व। तो ये थी जी कुछ फंक्शंस की जिनका इस्तेमाल करते हुए जो है हम अपना जो काम है उसको बेहद आसान बना सकते हैं और बहुत ही कम वक्त में जो है अपना जो काम है उसको सरअंजाम दे सकते हैं। इससे जो है हमारी बहुत ज़्यादा जो है टाइम की सेविंग होती है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो जो है वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और टॉपिक से रिलेटेड कोई भी जो ऐसी बात जो आपको समझ में ना सके तो आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं। और अपना रखिएगा खूब सारा ख्याल। मिलती हूँ आप लोगों के साथ फिर किसी न्यू दिन और न्यू और इन्फॉर्मेटिव से टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए अभी इजाज़त। अल्लाह निगहबान।